नमस्कार। Kahani Gold में aaj suniye Mehrunnisa परवेज़ की लिखी कहानी अपने होने का एहसास। दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आपको कहानी पसंद आएगी। तो आइए सुनते हैं अपने होने का एहसास। उनके पैरों के पास छिपकली टप से आकर गिरी और झट से दौड़कर दीवार पर चढ़ गई। वह भयभीत सी जहां की तहां खड़ी रह गई। छिपकली भी गिरते ही क्षण भर तो सकते में रह गई थी, पर संभल कर दीवार पर चढ़ गई थी और चढ़ी चढ़ी उसे घबराई सी देख रही थी। उसका मुंह खुला था और उसके पेट लक लक हो रहा था। इसका मतलब था कि छिपकली भी उसी की तरह घबरा गई थी। उसे हंसी आ गई यह सोचते ही कि मनुष्य हर बात में शुभ अशुभ सोचता है। क्या जानवर भी सोचते होंगे? क्या वे भी मनुष्य को अपना काल नहीं मानते होंगे? अभी बुआ को खबर हो जाएगी तो वह जाने कितनी बातें कहेंगी। पहले तो स्नान करने को कहेंगी, फिर किसी पंडित से उसका शुभ अशुभ फल दिखवाएंगी, दान करने को कहेंगी। यदि अशुभ हुआ तो घर में बवंडर अलग होगा। क्या इतना सब छिपकली के घर भी होगा? सोचते ही उसे अपनी बात पर जोर से हंसी आ गई और सुस्ताने के लिए वह वहीं मोढ़े पर बैठकर आंचल से अपने को हवा करने लगी। जाने इसका क्या हो। आज जबकि घर में राजन की सगाई का मुहूर्त था, लड़की वाले आने वाले थे। अच्छा या बुरा शगुन नहीं होता, ऐसा नहीं है। अभी पिछले बरस की ही तो बात है, बड़े ठाकुर के सामने से सांप ने रास्ता काट दिया था। वह लोटा लेकर जंगल से वापस आ रहे थे। जैसे ही ऊंचे टीले से नीचे उतरे तो पगडंडी में वैसे ही सर्र करके बड़ा सा एक काला सांप निकल गया। लोटा हाथ में लिए वह हक्के बक्के रह गए थे। घर आकर ढेर सारा दान पुण्य किया, पर होनी को तो होकर ही रहना था ना। वह किसी के टाले से थोड़ी टलती है। बस बड़े ठाकुर ने दूसरे दिन का मुंह ही नहीं देखा। सोए तो सोते ही रह गए। सारे लोगों ने कहा सोते में हार्ट अटैक हो गया, पर जाने क्यों उसे तब भी लगा था कि बड़े ठाकुर भय के कारण ही खुद मर गए थे। उनका काल नहीं आया था, पर गांव में कोई भी उसकी बात पर राजी नहीं हुआ था। तब से वह भी अच्छे बुरे का शगुन मानने लगी थी। जाने इस छिपकली का शगुन क्या हो, अगर वह भी बड़े ठाकुर की तरह मर गई तो। सोचते ही उसे घबराहट होने लगी। फिर उसने आंचल से अपने मुंह को पोंछा, जैसे घबराहट की परत को पोंछ रही हो। फिर उसने सोचा, मर गई तो क्या हुआ, अच्छा ही होगा, जिंदगी की खिटखिट से तो बच जाएगी।
पर अगर आज अभी मर गई तो बेटे की सगाई टल जाएगी क्या? छोटा ठाकुर तो मरने के बाद भी उसे नहीं छोड़ेगा, नरक तक पीछा करता आएगा। बोलेगा, अरे डायन, जीते जी तो तूने मुझे कोई सुख नहीं दिया, मरकर भी घर उजाड़ गई, बेटे का घर खाली कर गई, मेरे किए कराए पर पानी फेर गई। सोचते ही उसकी आंखें भर आई। उसने दोनों हाथ जोड़कर राम जी को याद किया। हे राम जी, तुम सब जानते हो, मेरा काल आ गया हो तो दो चार दिन रोक देना, बेटे की सगाई हो जाने दो, फिर ले जाना। भले ही अगले जन्म के दिन कम कर लेना, पर ऐसी अनहोनी मत कर देना, नहीं तो मेरे मुंह पर लगा कलंक कभी नहीं धुल पाएगा। प्रार्थना करके जैसे उसके जी को चैन आ गया। उठकर उसने भीतर रखे घड़े से एक गिलास पानी लिया और बाहर आकर कुल्ला करके मुंह पर गीला हाथ फेर कर गटगट कर पानी पी गई। पानी पीकर जी को चैन मिला। हाँ, पानी पी लिया, अच्छा हुआ, वरना अभी काल आ जाता तो प्यासी ही रह जाती ना। सोचते ही उसे फिर घबराहट होने लगी। बचपन में सुनी एक कहानी याद आ गई। बचपन में माँ कहती थी, कभी भी प्यासा नहीं रहना चाहिए, पानी पीकर सोना चाहिए। एक बार एक घर में आदमी सो रहा था। सोते सोते उसे बड़े जोर की प्यास लगी। वह नींद में बेचैन हुआ पर उठा नहीं। इधर उधर करवट होकर सोता रहा। नींद बड़े जोर की आ रही थी। आखिर उसकी आत्मा से रहा नहीं गया। उसने देखा वह उठ नहीं रहा तो वह शरीर छोड़कर निकल गई और घर में पानी ढूंढती रही, पर घर के सारे मटके ढके रखे थे। तभी कोई पानी पीने उठा और जैसे ही उसने पानी लेने के लिए मटका खोला, आत्मा पानी के लिए मटके में प्रवेश कर गई। पानी लेकर उसने मटका ढक दिया। आत्मा मटके के भीतर रह गई। मटके पर ढक्कन लग गया था, कैसे निकलती? घर में रोना पीटना मच गया। नाते रिश्तेदारी में आदमी दौड़ाए गए। तैयारी होने लगी ले जाने की। तभी किसी ने मटके का ढक्कन खोल दिया। ढक्कन खुलते ही आत्मा झट बाहर आई और अपने शरीर में प्रवेश कर गई। मरा आदमी उठ बैठा और सबको अपनी बात बताने लगा। सब हैरान रह गए। इसलिए माँ कहती थी कि कभी बिना पानी पिए नहीं सोना चाहिए, आत्मा डोलती है। पानी पीकर उसे जैसे चैन मिला। चलो अब आत्मा पानी पीने तो नहीं निकल जाएगी। आज राजन शहर से लौटने वाला था और आते ही उसकी सगाई पक्की होनी थी। सारे घर में धूम थी। मेहमानों से घर भरा था। घर का कोना कोना हलचलों से भरा था। वही घर जो कभी उदास अकेला मकड़ी के जालों से घिरा खड़ा रहता था, आज नया लिपा पुता घर अलग ही चमक रहा था। राजन बस छुट्टियों में ही घर आता था, वरना पूरे साल हॉस्टल में ही रहता था।
पर इस बीच उसे खास खबर कर छुट्टियों के बीच ही बुलाया गया था। खास उसके फूफा लिवाने गए थे और साथ लिए आ रहे थे। जल्दी का भी कारण था। पंडित ने बताया था इस माह के बाद पूरे साल शुभ लगन नहीं है। बात दूसरे साल पर टल जाती और इतना सब्र छोटे ठाकुर यानी उसके पति में नहीं था। इतना बेसब्र तो वह शायद अपने ब्याह में भी नहीं था, जितना बेटे के ब्याह में हो रहा था। खास शहर से हलवाई आया था, जो पकवान बना रहा था, लड्डू तैयार हो रहे थे, जो पूरे गांव में बांटे जाएंगे, एक घर भी छूट न जाए। इस बात की वह बार बार ताकीद कर रहा था। आखिर वह इस गांव का मुखिया सरपंच, बड़ा सब कुछ तो था। फिर लड़की भी छोटे मोटे घर की नहीं थी, घराना बराबर की टक्कर का था, इसलिए दोनों तरफ से बढ़ चढ़कर खुशियां होनी थी। राजन आईपीएस की तैयारी कर रहा था। हर साल उसकी ट्रेनिंग का आखिरी साल था। लड़की भी बाहर कहीं रहकर अंग्रेजी पढ़ी लिखी थी। सुना है सिर्फ अंग्रेजी बोलती है, हिंदी तो जानती ही नहीं। बचपन से ही बाहर रहकर पढ़ी थी, अंग्रेजों की तरह रहती थी। पैंट शर्ट कटे बाल थे उसके, घुड़सवारी अच्छी करती थी। भला इतनी ऊंची उड़ान उड़ने वाली उसकी बहू, जो घर आते ही सबसे पहले अपनी सास को ही गंदे सामान की तरह निकालने वाली थी। अपनी पतली नाक को ऊंचा चढ़ाकर आते ही पूछेगी, यह गंदी सी अनपढ़ सी दिखने वाली औरत कौन है? वह जो कभी ठीक से कुर्सी पर भी बैठना नहीं जानती थी, इतनी पढ़ी लिखी बहू के आगे कैसे खड़ी रहेगी? ये सारी बातें सोच सोच कर ही उसे बुखार सा आ जाता था। जब पहली बार ठाकुर ने उसे बहू की तस्वीर दिखाई थी, तभी वह डरकर कांप उठी थी। हे राम रे, ऐसी सुंदर अप्सरा जैसी लड़की तो उसने बस फिल्मों में ही देखी थी। आज सवेरे से ही उसका मन घर में नहीं लग रहा था। हर काम से जी उचट जाता था। मन स्थिर नहीं हो पा रहा था। एक बिंदु पर टिक नहीं पाता था या जुड़ नहीं पाता था। हृदय की धड़कन शरीर के हर कोण पर उसे सुनाई दे रही थी, जैसे हृदय सारे शरीर में दौड़ रहा हो और बाहर भाग जाने का मार्ग ढूंढ रहा हो। वैसे भी वह कभी संसार से जुड़ नहीं पाई। जहां रही वैरागन की तरह रही, जीने का धर्म निभाती रही, क्योंकि उसने कहीं सुना था कि मनुष्य को जब भगवान ने धरती पर भेजा है तो उसे अपने जीने का धर्म पूरा करना चाहिए। बचपन में ही माँ मर गई। बुआ के घर पलकर बड़ी हुई तो उसने एक विधुर को देख उसे ब्याह दिया, बिना दहेज के और बिना खर्च किए। बिना मेहनत किए जब कोई सामान घर लाता है तो उसकी कद्र भी नहीं कोई जानता। वह भी जिंदगी भर फालतू सामान की तरह पति के घर रही।
जब भी वह सोई इसी चिंता से कि पता नहीं सवेरा देख पाऊंगी या नहीं, और जब सवेरे आंखें खोलकर अपने आप को जीवित देखती तो सोचती, चलो राम जी ने जीने के लिए एक दिन और दे दिया। उसने कभी लंबी उम्र की बड़ी बड़ी बातों की चाह नहीं की। लंबी उम्र बड़ी बड़ी बातों की चाहत भी वही लोग करते हैं जिन्हें झूठे ही सही पर आश्वासन प्रलोभन मिलते रहते हैं। राम जी ने यह शरीर संसार भी कैसा बनाया है, इसके भीतर चाह मोह कैसा जगाया है। उसी से बंधा रहकर तो मनुष्य जीवन के सारे ऊंचे नीचे रास्ते पार कर लेता है। कोई तो कहने वाला चाहिए कि तुम्हें जीना है, मेरे लिए जीना है, तुम्हारा जीवन मेरे लिए है, ज़रूरी है। अभी तुम्हारी उम्र ही क्या है। पर माँ के मरने के बाद ऐसा चाहने वाला उसे कोई नहीं मिला। वह सारी उम्र इसे एक झूठ को ही सुनने को तरसती रही, कलपती रही, पर कहीं नहीं लगा कि वह किसी के लिए ज़रूरी है। उसके लिए ही हर वह घर ज़रूरी रहा जहां वह थी, वरना वह जाती कहाँ। इसलिए जीवन के खूंटे से बंधी रही कि कोई चारा डाल जाएगा। सारी उम्र वह खुद झूठ के घर में जीती रही, जहां रत्ती भर भी किसी ने उसकी परवाह नहीं की। पर मनुष्य का जीना भी कितना ज़रूरी है कि जीने के लिए मजबूर होना पड़ता है। यह बात केवल उसने अपने जीवन से ही सीखी थी। सारी उम्र अपमान सहकर कोई नहीं जी पाता, पर उसे सहना पड़ा, जीना पड़ा। जीवन के नाटक का असली पर्दा उठने वाला था। जिस भय से वह सारी उम्र भयभीत रही, आज जैसे वही उजागर होने वाला था। जिस बेटे का, जिस झूठ का टेका लेकर वह आज तक खड़ी रही, आज जैसे वही टेका, वही लाठी उसकी मृत्यु का कारण बनने वाला था। अब जीवन में कुछ नहीं रह गया था, सब शेष होने वाला था। सारी उम्र वह इसी अंत का ही तो उलाहना सुनती आई थी। आज उसका खून, उसका जिगर का टुकड़ा ही उसे लात मारने वाला था, अपमानित करने वाला था। आज राजन की सगाई वाला दिन था। जीवन भर कोसने काटने वाला पति, जो सारी उम्र उससे वैर सा पाले रहा, आज अपने मन की करने वाला था। उस दिन मूंज की खाट पर बैठकर हुक्का पीते हुए उसका पति चीख चीख कर उससे बोला था, मैं जो खुद सारी उम्र नहीं पा सका, अब बेटे के माध्यम से पा जाऊंगा। सारी उम्र में जिस तृष्णा से प्यासा रहा, आज वही प्यास बुझाऊंगा। ऐसी बहू लाऊंगा जो तुझे सिर्फ नौकरानी की तरह ठोकर मारेगी। वह धरती पर औंधी पड़ी रोती सिसकती रही। जूते पहने लातों की मार ने शरीर का अंग अंग दुखा दिया था। शरीर को इसलिए बेदम होकर धुना गया था क्योंकि उसके हाथ से चिलम टूट गई थी। चिलम का बदला उसके शरीर को कूटकर निकाला गया था।
जन्मते ही पिता मर गए। थोड़ी बड़ी हुई तो माँ चल बसी। बुआ ने मनहूस कह कहकर पाला। बड़ी हुई तो पति के घर भेज दिया गया। फिर पलटकर किसी ने मायके की दहलीज खूंदने नहीं दी। खरीदी लौंडी की तरह उसे लोग खरीदी पत्नी बनाकर ले गए, जिसकी बोटी बोटी पर उसका अधिकार था। बस केवल साँसें उसकी अपनी थी, पर वह भी कभी कभी उनके डर से उसके शरीर में ऐसे फड़फड़ाती जैसे पिंजरे में मैना फड़फड़ाती है। जीवन में दुख सुख सुनने बतियाने वाला भी कोई होता है या उसने कभी नहीं जाना। बस देह की भाषा ही वह जानती और पहचानती आई थी, जैसे यही उसने जीवन में पढ़ना जाना था। पति रोबीला ऊंची पूरी काठी का मर्द था। अपने माँ बाप का इकलौता बेटे होने के कारण सिर चढ़ा था, जिसने कभी अपनी जूती भी सीधी नहीं की थी। पति के रूप को उसने घर में चिल्लाते दहाड़ते और मित्र मंडली में बैठकर ठहाके मारते ही देखा व जाना था। पति के सहज रूप को उसने कभी नहीं जाना था। वह आदमी सिर्फ अपने दम पर जिंदा था और सिर्फ अपने लिए ही जीता था। औरत घर सहेजने के लिए तथा शराब का नशा उतारने के लिए होती है, बस वह यही बात जानता था। पति ने कभी आंख भर भी उसे देखा हो, उसे कभी नहीं लगा। बाहर की ही औरत देखने की चीज होती है, सिर पर चढ़ाने और आंखों में उतारने की चीज होती है। यह परिभाषा देख सुनकर ही उसकी अपनी देह मुरझाने लगी थी। सारी उम्र वह घर सहेजती जोड़ती रही, पर उसमें रहने वाले ने कभी इस बात को महसूस नहीं किया। हमेशा कहा, औरत का तो यही काम है। बचपन में माँ कहती थी, दीमक घर बनाती है और उसमें रहता सांप है। दीमक सारी उम्र मेहनत करके घर बनाती है, पर जब वह तैयार हो जाता है तो सांप उसमें अपना डेरा डाल लेता है। उसे भी यही बात हमेशा औरत के लिए लगी। दीमक की तरह वह घर बनाती रही और सांप की तरह वह रहता रहा। शब्दों की भाषा तो कभी पति ने जानी ही नहीं। वह तो बस लात घूसों और गालियों का प्रयोग ही जैसे जानता था। बाहर वालों के लिए वह रोबीला, शालीन, रुतबेदार, खर्चीला मर्द था, जो बात बात पर हिसाब लेता था। मोहल्ले टोले की औरतों से वह खूब आंखों की भाषा एवं मुस्कुराहटों का आदान प्रदान करता था और घर आते ही उसका सिर चढ़ जाता था। सारी उम्र उसने उसे अनचाहे रूप से स्वीकारा और अनचाहे रूप से उसे खाने को टुकड़े देता रहा तथा बदले में उसे अपने एहसानों से कोसता रहा और कहता रहा कि औरत को इतना ही तो चाहिए, इतने में ही तो वह निहाल रहती है। सारी उम्र वह बाहर रहा, बस रात को सोने के लिए घर आता।
मेलों ठेलों में, नौटंकी में, महफिलों में, मित्रमंडली में वह सबसे आगे रहता और घर की दहलीज के भीतर ही उसका रूप कांपता था। वह हमेशा ऊंची उड़ान भरने वाला बाज पक्षी था और उसके पंजे में फंसी फड़फड़ाती एक चिड़िया मात्र थी वह। जीवन के प्रति उसकी बड़ी बड़ी उम्मीदें थीं। वह बहुत सुंदर रूपवती कन्या से शादी करना चाहता था, परंतु भाग्य ने उसके साथ उस जैसी मामूली व साधारण सी कन्या को बांध दिया था। जब वह एक बेटे की माँ बनी तब उसे लगा था कि चलो अब उसका जीवन सार्थक हुआ, कम से कम अपने बेटे की माँ के रूप में ही वह उसकी इज्जत करेगा। पर यहाँ भी भाग्य ने उसे मात दी। जब भी उसकी गोद में राजन को देखता तो कहता, तेरे पल्लू से बंधा यह भी काठ का उल्लू बन जाएगा। वह लड़के को अपनी तरफ खींचकर अपनी गोद में बैठा लेता, उसे बाहर घुमाने ले जाता, हर समय उठने बैठने के तरीके सिखाता रहता। जब वह उसे मारता या डांटता तो राजन उसकी पीठ के पीछे या दरवाजे के पीछे छिपकर भयभीत सा बाप को देखता रहता। वह रात दिन उठते बैठते बेटे को डांटता, सलीका सिखाता, पर वह किसी बात पर डांटती तो झट से उल्टा बेटे के सामने ही लज्जित कर देता। चल चल, तू क्या जाने, तेरे बाप के घर ऐसा होता होगा, यहाँ तो जैसा हम चाहेंगे वैसा ही होगा, क्यों बेटा? बच्चा भी शह पाकर खुश होता। वह जानती थी कि गलत बातों की शह पाकर लड़का बिगड़ जाएगा, पर वह मुंह नहीं खोलती थी। कभी कभी वह अकेले में बैठकर बेटे को समझाती बहलाती, पर लड़का बाप को देख झट उल्टा हो जाता। वह हर चीज की फरमाइश जिसे वह अकेले में मना कर देती थी कि बिगड़ न जाए, बाप के सामने करता तो उसे हुक्म दिया जाता कि तुरंत पूरी करो। लड़के को अपनी तरफ मिलाकर वह जैसे उसे और कुचलना चाहता था और अपने मन की करके प्रसन्न रहता, पर कभी बेटे से यह नहीं कहता कि ऐसा मत करो, माँ को जवाब मत दो। वह सहमी सी अपनी दूसरी हार को भी स्वीकारती जा रही थी। पत्नी होने का अधिकार कभी उसने जताया नहीं, अब माँ होने का एहसास भी भूलने लगी थी। पर जब लड़का उसकी मर्जी के खिलाफ चलता तो वह उसे यह कह कहकर खूब लताड़ता, ढीठ है, गवार है, अच्छी औरत होती तो बच्चा भी लायक होता, डायन का बेटा डायन ही तो निकलेगा। यानी हर तरह से उसे ही कोचा जाता, अपमानित किया जाता। अपनी दयनीय स्थिति पर बस रोकर चुप हो जाती। पति उसे अंग्रेजी बोलचाल तहजीब सिखाना चाहता और वह उसे अपना घरेलू धार्मिक ज्ञान।
आखिर पति ने देखा कि घर में रहकर बेटा सुधर नहीं सकता। वह हाथ से रोटी खिलाती और अपने पास सुलाती थी तो उसने उसे पढ़ने शहर भेज दिया। जिस दिन राजन गया, जाते समय उसका पल्लू पकड़ खूब रोया था, परंतु पति के आगे उसकी एक न चली और राजन को जाना ही पड़ा। वह भी चुप रह गई थी। जन्म देना केवल माँ का धर्म था, पालन पिता का धर्म। नियम कायदों में कैद वह सिर्फ छटपटाती रह गई थी। राजन छुट्टियों में ही घर आता था, पर आते ही वह उससे लिपट जाता। वह ज्यादा से ज्यादा अपना समय माँ के साथ बिताना चाहता। राजन जैसे जैसे आगे बढ़ता गया, बाप का घमंड और बढ़ता गया। वह दम साध कर चुप हो गई थी, मानो उसे किसी से कुछ लेना देना न हो। पर जब राजन आईपीएस में आ गया तो बड़े बड़े घर की बात आने लगी। बाप गज भर की छाती लेकर बड़ी बड़ी बातें करने लगा। लोग उसके आगे पीछे घूमते थे, तब वह सहम जाती। कहीं ऐसा न हो कि ज्यादा ऊंचा उड़ने की कोशिश में लड़के की जिंदगी बर्बाद हो जाए। देखो राजन की बात जहां कर रहे हो, क्या वह यहाँ निभ जाएगी? आखिर उसने एक दिन डरते डरते कहा, उसे कौन यहाँ रहना है, बंगले में रहेगी। पति ने जोर का ठहाका लगाया था। पति जब हंसते तो घर का कोना कोना हिलता था। जब वह घर में होते तो घर की हर चीज उनकी मौजूदगी का एहसास कराती थी, मानो घर में भूकंप आया हो। अपनी बरसों की प्यास बुझाऊंगा। ऐसी लड़की के तो मैं सपने देखा करता था, परंतु मेरी तकदीर में तो तू ही लिखी थी। चांद में दाग लग गया ना, निपट गवार फूहड़ औरत मेरे गले पड़ी, जिसके साथ दो घड़ी भी न बैठा जाए। लड़के के लिए ऊंची सोसाइटी की लड़की लाऊंगा, जो तेरी नाक में नकेल डालकर फिर आएगी चक्री की तरह। देखना, सारी संपत्ति उसके नाम कर दूंगा, तब तू देखेगी कि आदमी रूपवती अप्सरा पत्नी के तलवे कैसे चाटता है। एक घड़ी भी लड़का बाहर नहीं रहेगा। अरे जब घर में ही जादू फेरने वाला हो तो आदमी बाहर क्यों फिरे? हाँ। सुनकर वह पत्ते सी कांप कर रह जाती। यह तो वही बात हुई जैसे किसी के सिर खून चढ़ जाए और वह न आगे की देखे न पीछे की। ऐसा ही खून पति के सिर चढ़ गया था। बोतल खोलकर वह गटागट पी जाता और मेले की नौटंकी में देखी पतुरिया को याद कर करके बर्राता। हाय जालिम, क्या नाचती है, क्या बालिश्त भर की कमर है कि एक हाथ में सिमट जाए, क्या उठान है, क्या अदा है, कलेजा काट कर रख दे। पति बर्राता रहता और वह दरवाजे की दहलीज पर बैठी अंधेरे में पति का सुनहरा सपना सुनती रहती। उसे पता है अब थोड़ी देर बाद उसे उसकी आवश्यकता होगी, तब वह उसके इसी घिनौने शरीर से खेलेगा। चढ़ी पतंग को रोज उतारना ही उसका काम था।
घर, जाने किसने इसका नामकरण किया होगा, पर जिसने भी किया है बहुत सुंदर नाम दिया है। जीभ पर आते ही शहद की एक मिठास सारे शरीर में उतर जाती है। पर घर सिर्फ दीवारों का नाम नहीं है, घर तो बनता है घर में रहने वालों से। बचपन से ही वह अपने घर की तलाश में थी, जहाँ की दीवारों का निर्माण घर वालों ने किया हो, जहाँ सब एक छत के नीचे माया मोह में बंधे रहते हों। पर तकदीर का खेल देखो, राम जी ने संसार दिया, शरीर दिया, चाहत जगाने वाला मन दिया, पर रहने के लिए एक सुरक्षित घर नहीं दिया जहाँ वह आंख भर सो सकती हो। घर का चौका एक बार जलाया जाता है और सब इकट्ठे होकर भोजन कर लेते हैं, तब उठा दिया जाता है। चौबीस घंटे नहीं जलता कि जब चाहा होटल मेले की तरह आकर खाते रहें। घर में रहने के लिए घर की मर्यादाओं को भी निभाना पड़ता है। घर और होटल के अंतर को समझना ज़रूरी है। वैसे ही जैसे पत्नी और पतुरिया में अंतर होता है। ये बातें वह कभी पति से कह नहीं पाई और न ही उन्होंने कभी इन बातों को समझना चाहा। बस वह तो मन को यही कहकर समझा लेती कि राम जी ने उसे समझ दी है, इसलिए तो दुख भी दिए हैं। हरामखोर, कहाँ से ले आया रे यह पुतरिया? पति की चीख सारे घर को कपा गई थी। वह अपने विचारों की धारा में बहती शायद बहुत दूर बह गई थी कि अचानक पति की कर्कश रोबीली आवाज से अपने विचारों की तपस्या से जागी तो लगा बाहर कुछ घटा है, पर क्या घटा है यह बात वह समझ नहीं पा रही थी। ना ही यह समझ पा रही थी कि पति जो सुबह से ही धोती कुर्ता पहने खुश घूम रहे थे, अचानक किस बात पर इतना गर्म हो रहे हैं। कहीं उस रसोइये ने लड्डू तो नहीं बिगाड़ दिए, पर यह पुतरिया शब्द किसके लिए कहा गया है? बापू जबान रोक लो, राजन की चीख सुनाई दी। पुतरिया किसे कह रहे हो? यह नौटंकी की पुतरिया नहीं, तुम्हारी बहू है। मेरे सम्मान के साथ इसका भी मान है, नहीं तो बेटे का मुंह उम्र भर देखने को तरस जाओगे। हे राम जी, यह तो राजन बिटवा की आवाज है। उसने जोर से अपने कलेजे को दोनों हाथों से दबा लिया। बाहर क्या हुआ रे, कोई तो कहे। किसकी आज्ञा से तू इसे यहाँ लाया रे? क्या इसलिए मैंने तुझे बाहर रखकर इतना पढ़ाया लिखाया था कि तू बड़ा होकर बाप के सामने किसी का भी हाथ पकड़ कर ले आएगा? पति दहाड़ रहे थे, जैसे शेर की दहाड़ सुनकर हिरन जान बचाकर जंगल में इधर उधर भागते हैं, वैसे ही लोग जहां के तहां हैरान परेशान खड़े रह गए थे। मैंने कोर्ट में इससे शादी की है, यह मेरे साथ पढ़ती थी, शादी मेरी होनी थी सो मैंने अपने मन से कर ली। इसमें इतना बावेला खड़ा करने की क्या जरूरत है?
Court marriage? पति गरजे। अंग्रेजी पढ़ाई का यह नतीजा है क्या? गांव में कोर्ट मैरिज को कोई मान्यता नहीं, हम लोग इसे ब्याह नहीं मानते। बापू, जिस ऊंची पढ़ाई से आप मुझे बड़ा आदमी बनाना चाहते थे, उसी पढ़ाई ने मुझे कम से कम इतनी समझ तो दी कि अच्छा और बुरा पहचान सकूं। जिस औरत को आप उम्र भर चींटी समझकर पैरों तले रौंदते रहे, वही मेरी आराध्य देवी रही। माँ ही मेरा आदर्श रूप रही और मैंने उसी की तरह एक सीधी साधी लड़की को अपना जीवन साथी भी चुना है। तुम जीवन भर जिसके साये से मुझे दूर रखते आए, वही साया जीवन भर मुझ पर छाया रहा। मैं कभी उससे दूर नहीं हो सका। पतुरिया यह नहीं है, पतुरिया तो आप घर लाना चाहते हैं। अरे बेटा, मर्द रास्ते चलता है तो उस पर तितलियां मंडराती ही हैं। इसका मतलब यह नहीं है कि हर तितली को घर ले आओ। पति चोट खाए सांप की तरह घायल होकर नरम पड़कर कुंडली मारने लगे थे। बापू, हर फूल पर तितली नहीं मंडराती। मैं तो बस माँ से आशीर्वाद लेने आया था, मुझे आपका आशीर्वाद भी नहीं चाहिए। वह अवाक चुप बेजान शून्य सी होकर मूक अपने उसी कोने में बैठी सब देख सुन रही थी। उसमें जरा सा हिलने की भी शक्ति जैसे शेष नहीं रह गई थी। जीवन की हर घटना का हमेशा मुख्य मोड़ वही हो जाती थी, जैसे उसे ही चिढ़ाने दिखाने के लिए सारी घटनाएं घटती रही हैं। और आज भी भरी बिरादरी में जैसे उसी को लेकर बातें कही जा रही थीं। उसे लगा यह भी चिढ़ाने के लिए ही है। माँ, आशीर्वाद दो, कहता राजन उसके पैरों की तरफ झुक गया। माँ, मैं तुम्हें लेने आया हूँ। मेरे घर को तुम अपने हाथों से संवारोगी। मैं तुम्हें यहाँ अब रहने नहीं दूंगा। राजन के पीछे छींट के बूटों वाली साड़ी पहने मासूम आंखों वाली एक गुड़िया सीधी सादी सी खड़ी थी। हूबहू वैसी ही जैसी राजन जब छोटा था तो वह उसे दुलारते हुए कहती थी, ऐसी ही कबूतरी तेरे लिए लाऊंगी। पर घर में तो जैसे उसकी पसंद नापसंद कोई अर्थ नहीं रखते थे। बेटे के कहे शब्द अभी भी गर्म शीशे की तरह उसके कानों में गूंज रहे थे। जैसे शब्द शब्द न थे, तोप के गोले हों जो दुश्मन को तोड़ देंगे। बेटे ने जैसे सारी उम्र की हारी बाजी को जीत में बदल दिया था, माटी की धूल को जैसे चंदन बना दिया था। वह क्या सुन रही है, क्या देख रही है, जैसे उसे अभी भी विश्वास नहीं हो रहा था। बेटा बड़ा होकर उसे मान सम्मान दिला सकता है, यह तो वह सपने में भी नहीं सोच सकती थी। इसी को कहते हैं, घूरे के दिन भी फिरते हैं। उसने निहाल होकर दोनों बाहों में बेटे और बहू को बांध लिया। रोम रोम में जैसे शंख बज रहे थे, आंखों में जैसे गंगा उमड़ पड़ी थी। उसे आज पहली बार अपने होने का, जिंदा रहने का एहसास शिद्दत से हुआ।